हेलो दोस्तों, नमस्कार, आदाब। दोस्तों, बेरोजगारी आंदोलन और जिस तरीके से ट्विटर पे ट्रेंड किया, मोदी रोजगार दो, मोदी जॉब दो एंड ऑल, और हैशटैग जो था उसको 25 फरवरी के दिन जिस तरीके से पूरा पीक पे पहुंचा दिया। लेकिन समस्या क्या है, जिस तरीके से अगर आप देखेंगे तो पिछली बार ऐसा ही एक कैंपेन चला बेरोजगारी वाला। हालांकि मैं उस कैंपेन के टाइमिंग को लेकर बहुत ज़्यादा मैंने क्रिटिसिज्म किया था और मैं अभी भी मानता हूं कि मैंने बिल्कुल सही क्रिटिसिज्म किया था कि आंदोलन सही था लेकिन समय गलत। लेकिन फिर भी सरकार ने तुरंत उस चीज़ को मान लिया और एक मिनट लगा सरकार को, सरकार ने आ, आपकी बातें मानी और दनादन दनादन एक हफ्ते के अंदर अंदर बहुत सारे डिस्क्लोजर इस तरह, मतलब बहुत सारी डिक्लेरेशंस आई कि हम ये वाली जॉब का एग्जाम लेने जा रहे हैं, इस जॉब का, इस जॉब का, इस जॉब का, और बच्चे जो थे संतुष्ट हो गए। संतुष्ट हो गए, बिल्कुल एकदम से मामला शांत हो गया, चुपचाप हो गया। उसके बाद एकदम से नजर आया कि एसएससी टीयर टू आया और एसएससी टीयर टू के अंदर शोर मचता हुआ नजर आया कि वहां कुछ प्रॉब्लम्स आई और एकदम से अभिनय सर ने जिस तरीके से कैंपेन लॉन्च किया मोदी रोजगार दो, और 25 तारीख तक का जो पूरा कैंपेन था वो इस लेवल पर गया, इस लेवल पर गया कि अल्टीमेट लेवल पर। लेकिन फिर भी इस बार देखा जाए तो सरकार जो है किसी भी तरीके से सरकार किसी भी तरीके से बेरोजगारी के इस आंदोलन को रिस्पॉन्ड करने के मूड में नहीं है। बिल्कुल सरकार इस तरीके से बिल्कुल शांत बैठी हुई है कि अगर आप लोग देखेंगे कि मामला जो है इस तरीके से हो चुका है कि सरकार ने कोई रिस्पॉन्ड नहीं दिया और ये एक गुब्बारा जो था वो फुस साबित साबित हुआ। तो सवाल यही है और आज का ये जो वीडियो है मैंने इसी टॉपिक के ऊपर बनाया है कि असलियत में क्या कारण है कि इतना बड़ा आंदोलन ट्विटर के ऊपर नंबर वन ट्रेंड कर दिया, सोशल मीडिया जबरदस्त लेवल पर गया, फिर भी आप लोगों का आंदोलन या हमारा ये जो आंदोलन है ये फ्लॉप हो गया। इस बार मेरा पूर्ण समर्थन इस आंदोलन के साथ है क्योंकि समय भी बिल्कुल ठीक है, देश के ऊपर बाहरी या आंतरिक कोई खतरा नहीं है, पाकिस्तान से समझौता हो चुका है, चीन से समझौता हो चुका है, अमरीका में सरकार बन चुकी है, कोरोना पर कंट्रोल आ चुका है, वैक्सीन आ चुकी है। मुझे नहीं लगता कि सरकार के ऊपर इस तरीके का कोई दबाव होगा। तो अब दबाव हमें बनाना पड़ेगा कि असलियत में सरकार को हर हालत में रोजगार के बारे में सोचना पड़ेगा और जो करोड़ों की संख्या में स्टूडेंट करोड़ों की संख्या में जो स्टूडेंट लगातार मेहनत कर रहे हैं, दिन रात मेहनत करके आगे बढ़ने की कोशिश कर रहे हैं, उनकी सुननी पड़ेगी और सरकार को सुधार करने पड़ेंगे। तो सवाल सब जो सब बच्चों, ये मामला क्या है जिसकी वजह से सारे का सारा मामला बिगड़ा है, क्या है? तो मैंने असलियत में 10 पॉइंट्स जो हैं वो बनाए हैं जिसके ऊपर हम लोग आज डिस्कशन करने वाले हैं कि भाई असलियत में पूरे का पूरा हमारा जो आंदोलन था वो कमजोर कैसे पड़ा, कैसे वो जो आंदोलन है वो बिल्कुल शांत हो गया, पीछे हो गया और एक तरीके से फुस गुब्बारा साबित हुआ साबित हुआ और कोई आ, कोई मामला आगे नहीं बढ़ पाया। इसके पीछे का कारण क्या है, इसके पीछे का कारण इन 10 पॉइंट्स में समझेंगे। लेकिन उससे पहले रिक्वेस्ट यही है दोस्तों, इसको शेयर कर देना अपने ज़्यादा से ज़्यादा फ्रेंड्स के पास, क्योंकि इन प्रोटेस्ट के इन ये इसे टूल किट कहो कुछ भी कहो, ओपन टू ऑल है। ये ये पॉइंट्स ऐसे हैं जिसको अगर हम एग्जीक्यूट करेंगे तो सरकार को हम अपनी मांगे मनवाने पर मजबूर मानने पर मजबूर कर सकते हैं और स्टूडेंट्स को जिस तरीके से हर साल हर रोज किसी ना किसी तरीके की प्रॉब्लम का सामना करना पड़ता है दोस्तों, अब उसे प्रॉब्लम का सामना नहीं करना पड़ेगा। ये 10 समस्याओं के ऊपर मैं डिस्कशन करने जा रहा हूं। तो असलियत में समझिए मामला क्या है। मामला यह है, हमारी सबसे बड़ी प्रॉब्लम क्या होती है, सरकार के सामने मामला आया, मामले मामले के अंदर सरकार ने रिस्पॉन्ड नहीं किया। उसके बाद क्या हुआ, टीचर एक टीचर ने शुरू किया, पता लगा एक टीचर ने शुरू किया और बाकी टीचर्स ने उसकी टांग खींचनी शुरू कर दी। और जिस तरीके से अभिनय सर के वीडियोस आगे बढ़ने लगे तो पता लगा गगन प्रताप, गोपाल वर्मा के वीडियो जो हैं इन्होंने उनको क्रिटिसिज्म करते हुए नजर आए और एक दूसरे की लेग पुलिंग, टांग खिंचाई, ला, लात, मतलब वर्बल रूप में एक दूसरे के कपड़े फाड़ते हुए नजर आए। नतीजा क्या हुआ? नतीजा ये कि स्टूडेंट्स के दिमाग में आया कि ये जो टीचर हैं यही आपस में जिस तरीके से कुत्ते बिल्लियों की तरह लड़ रहे हैं, इसका आउटकम क्या आएगा। और तीसरी चीज़ भाई सीधी सी बात है, स्टूडेंट्स की सबसे बड़ी प्रॉब्लम क्या आई, स्टूडेंट्स को बच्चों बच्चों को एकदम से दिखाई दिए एग्जाम, और जैसे ही एग्जाम दिखाई दिया स्टूडेंट गायब, पूरा प्रोटेस्ट खत्म, ताली थाली जो भी था वो सब खत्म, और बच्चा एग्जाम की प्रिपरेशन में लग गया। और उसके बाद जैसे ही बाहर आया, जैसे ही बाहर आया पता लगा एग्जाम के अंदर धांधली दोबारा से आ गई और नतीजा उसका जो है वो अटक गया। टीचर्स के अपने बैचेस बनने शुरू हो गए। टीचर्स जब तक बैचेस बन रहे थे फर्स्ट क्लास लेवल पर थे, एक आधे टीचर के बैच नहीं बने या कम बने, वो अपने आप को जो मर्जी गिनवा रहे हो, लेकिन जैसे ही कम बने या नहीं बने उन्होंने एकदम से शोर मचाना शुरू कर दिया, मोदी रोजगार दो और एज ले गए। और ये आज नया नहीं है बच्चों, असलियत में दो हज़ार तेरह के अंदर इसी तरीके के प्रोटेस्ट हुए थे और इसी तरीके के प्रोटेस्ट के अंदर नीतू सिंह मैडम ने और क्या नाम है राकेश यादव ने बहुत बढ़िया कड़ी पकौड़े बच्चों को बांट बांट के बहुत बढ़िया तरीके से अपने आप अपनी एक एज बनाई थी और लोगों को अपना योद्धा, अपने तौर पर एक योद्धा, अपने अपने आप को स्टूडेंट्स का एक योद्धा के तौर पर प्रोजेक्ट किया, जिसका असर जो था उनकी आ, आ, पूरी की पूरी लिस्ट के ऊपर नजर आया। लेकिन प्रॉब्लम क्या थी, उनके बैच बन गए, मामला खत्म। उसके बाद 2016-17 के अंदर भी यही मामला किया गया और 17 के अंदर भी इस तरीके के प्रोटेस्ट शुरू किए गए, मेरे बच्चों में आ रही हूं, मेरे बच्चों में आ रहा हूं, और सारे टीचर्स इकट्ठे मिलजुल कर खड़े हो गए। और जिस तरीके से उन्होंने कैंपेन चलाना शुरू किया वहां पर एकदम से मामला शुरू हुआ। लेकिन वहां पर जिस तरीके जीएसटी वगैरह जो भी था मामला, वहां पर भी स्टूडेंट्स की नहीं सुनी गई। सोच कर देखिए, 2013 के अंदर कैंपेन चलता है, 16-17 के अंदर चलता है, 18 19 20 के अंदर चलता है, कैंपेन चल रहा था। सोच कर देखिए, चार बार ये लोग कैंपेन चला रहे हैं और एकदम से कुछ भी नहीं हुआ, बल्कि हालात बद से बदतर होते जा रहे हैं, स्टूडेंट फ्रस्ट्रेट होता जा रहा है। बड़े बड़े कोचिंग सेंटर वालों ने इतने सारे कैंपेन चलाए, क्यों कामयाब नहीं हो पाए? इन दस पॉइंट्स में आपको सबके सॉल्यूशन मिलेंगे। सबसे पहली बात सोचो कि अपना ये कंसेप्ट क्लियर करो कि मामला क्या है। मामला अगर आप लोगों ने इन कोचिंग सेंटरों ने या टीचर्स, कोचिंग के टीचर्स ने सिर्फ और सिर्फ उसे बुलबुला बनाकर बुलबुला बनाकर अपनी मार्केटिंग करके चुपचाप, भाई इस बार अभिनय सर का देख लीजिए, सबसे ज्यादा अभिनय सर ही यहां पर शोर मचाते हुए नजर आए। नतीजा क्या, हर प्लेटफॉर्म के ऊपर वो नजर आए। नतीजा ये हुआ कि बाकी टीचर्स ने अपने हाथ खींचने शुरू कर दिए, कुछ बोले नहीं। इसका नतीजा क्या हुआ कि ट्रेंड तो हुआ, उसके बाद बुलबुले की तरह फुस हो गया। ये चीज आई। एक इस कैंपेन की सबसे बड़ी कमजोरी यही है कि एक टीचर अगर मुद्दे को उठाता है तो सारे के सारे, या फिर कुछ एक ग्रुप ऑफ टीचर्स मुद्दे को उठाते हैं और बाकी टीचर्स को दूर हटा देते हैं। नतीजा क्या होता है कि ये मामला जो है बुलबुले की तरह उभरता है, छोटी मोटी कंसेशन या रियायतें मिल जाती है, काम खत्म। मेन पॉइंट के ऊपर, मेन पिन के ऊपर कभी भी आ, हमला नहीं होता। और यही रीजन है कि आप पहले इसे समझिए मामला क्या है। मामला यह है कि भाई असलियत में आपने किसी पार्टी का, किसी पार्टी किसी पार्टी का या किसी नेता का ना तो समर्थन करना है ना विरोध करना है। इस तरीके के आंदोलन की इच्छा या इस तरीके के आंदोलन का ऑब्जेक्टिव किसी सरकार को झुकाना या सरकार को गिराना कभी नहीं हो सकता। ये क्योंकि सारे के सारे इस हमाम में सारी राजनीतिक पार्टियां नंगी हैं, इस मामले के अंदर सारी की सारी राजनीतिक पार्टियां बिल्कुल कपड़े उतार के खड़ी हुई हैं कि वो तुम्हारे को जॉब्स का झुंझुना देके निकल लेती हैं। तो समझिए इस समस्या को कि जिस पार्टी के समर्थन में जाएंगे दूसरी पार्टी आपको एज ग्रांटेड ले लेती है, और जैसे ही दूसरी पार्टी के समर्थन में जाएंगे पहली पार्टी एज ग्रांटेड ले लेती है। ये कोचिंग सेंटर वाले क्या करते हैं, कोचिंग सेंटर वाले अपनी दही पकौड़े बनाकर तुम्हें खिला देते हैं, बेवकूफ बना के अपने बैच बना के निकल लेते हैं। इन्हें किसी भी तरीके से कोई मतलब नहीं है। स्टूडेंट्स को इन टीचर्स के ऊपर भी दबाव बनाना पड़ेगा, स्टूडेंट्स को राजनीतिक दलों के ऊपर भी दबाव बनाना पड़ेगा कि असलियत में मामला क्या है। मामले का दूसरा पॉइंट अगर आप ध्यान से देखें तो दूसरा पॉइंट हमारा पहला पॉइंट है, कंसेप्ट क्लियर कर लीजिए कि ये किसी सरकार के खिलाफ लड़ाई नहीं है, सारी राजनीतिक दलों की एक साथ मिलकर ये जो काम कर रहे हैं ना, इसकी वजह से समस्या ज्यादा आ रही है। अब आप अपनी ताकत पहचानो, आपकी सबसे बड़ी ताकत क्या है? आपकी सबसे बड़ी ताकत है आपका नंबर। हर गली, हर कूचे, हर मोहल्ले, हर गांव, हर शहर, हर जगह पर हजारों की तादाद में छोटी बड़ी से छोटी से छोटी एक गली के अंदर दो से तीन बच्चे ऐसे जरूर मिलेंगे जो सरकारी नौकरी की तैयारी कर रहे हैं। और शहरों के अंदर तो इनकी तादाद लाखों में होती है, तभी तो जाके करोड़ों बच्चा फॉर्म भरता है सरकारी नौकरी का। सोच कर देखिए, करोड़ों बच्चा सरकारी नौकरी का फॉर्म भरता है, लेकिन फिर भी आपका यह आंदोलन, आपका ये आंदोलन, आपका ये आप सोच कर देखिए, एक करोड़ बच्चे से ऊपर बच्चे अगर सरकारी नौकरी का फॉर्म भर रहे हैं और अलग-अलग तादाद में सभी स्टूडेंट्स की संख्या मिला ली जाए तो पांच करोड़ के करीब है, जो कि बीजेपी जो सबसे बड़ी पार्टी है उसके जो रजिस्टर्ड कार्यकर्ता हैं उनमें से भी उनसे कहीं ज्यादा है। और इन्हीं स्टूडेंट्स में से मैक्सिमम स्टूडेंट्स होंगे जो किसी ना किसी राजनीतिक दल और खासकर बीजेपी का राजनीतिक दल जय श्री राम या वंदे मातरम या फिर तिरंगे के नाम पर या देश के नाम पर इस पार्टी से जुड़े हुए होंगे, उसकी कैंपेन लिस्ट में मिस कॉल मार के जुड़े होंगे या कैसे ना कैसे वो अगर पीछे हट जाते तो सोच कर देखिए किसी भी दल के पास इतना बड़ा बहुमत नहीं है, इतने बड़ी संख्या में प्रोटेस्टर्स नहीं है, इतनी बड़ी संख्या में कार्यकर्ता नहीं है जितने इस छात्र आंदोलन के पास एक छात्र के रूप में कार्यकर्ता आप मौजूद हैं। मैं ये नहीं कह रहा किसी पार्टी की कार्यकर्ता की सदस्यता छोड़िए या कुछ भी कीजिए, जो करना है करिए, लेकिन सबसे पहले ये समझ लीजिए आप स्टूडेंट हैं तो अपनी ताकत पहचानो। अपनी ताकत क्या है आपकी? आपकी संख्या जो हर गली कूचे हर जगह पर कॉमन इंटरेस्ट के मामले में उपस्थित है। और सबसे बड़ी बात यह कि ये लोग जो हैं सरकारी नौकरी की जो तैयारी करने वाले हैं, इनके कॉमन इंटरेस्ट जो हैं किसी भी जाति, किसी भी धर्म, किसी भी भाषा, किसी भी क्षेत्र सबसे बहुत बड़े बड़े हैं। तो इस ताकत को पहचानिए और अपने आप को एक स्टूडेंट के रूप में देखकर हर तरीके से तैयारी करिए कि आप वहां पर बैठा हुआ एक कार्यकर्ता हैं जो स्टूडेंट आंदोलन के लिए काम कर रहा है। और मजे की बात, आपके माँ-बाप, आपके भाई बहन भी आपका साथ इस मामले में, आपके दोस्त, आपके पड़ोसी भी इस मामले में आपका साथ देंगे। इसलिए अपने आप को एक स्टूडेंट आंदोलन के कार्यकर्ता के रूप में प्रोजेक्ट कीजिए। किसी टीचर, किसी, किसी टीचर का फॉलोवर, किसी कोचिंग का फॉलोवर या किसी पार्टी का फॉलोवर इस तरीके से मत देखिए। सबसे बड़ी बात, आप स्टूडेंट हैं, और स्टूडेंट वोट बैंक के रूप में प्रोजेक्ट कीजिए। जैसे जाति और धर्म होता है ना, वैसे स्टूडेंट को वोट बैंक के रूप में प्रोजेक्ट कीजिए। यकीन मानिए देश की राजनीति तो बदलेगी बदलेगी, आपकी किस्मत भी बदल जाएगी। अगला है अपनी समस्या को पहचानो। समस्या क्या है? समस्या आपकी सबसे बड़ी बात यह है, आपकी सबसे बड़ी समस्या राजनीतिक दलों की मानसिकता है। राजनीतिक दल इस चीज को बहुत अच्छे तरीके से जानते हैं कि जो स्टूडेंट हैं इनको बहुत आसानी से हम जाति, धर्म, क्षेत्र, भाषा के नाम पर बदल बरगला ले लेंगे और उसके बाद अगर ये नहीं माने फिर भी हम बहुत भारी भरकम सरकारी नौकरियों का पिटारा आपके सामने लेके आएंगे। और उन सरकारी नौकरियों के पिटारे के अंदर क्या होगा जी, एक लाख सरकारी नौकरियां हमने दी, दो लाख सरकारी नौकरियां भर्ती, तीन लाख सीधी भर्ती, चार लाख सीधी भर्ती, इस तरीके से लाखों की संख्या में आपको गिनवाया जाता। बच्चा स्टूडेंट गेट एस्टोनिश्ड, बिल्कुल ऐसा हो जाता है कि यार पांच लाख भर्तियां, इसमें तो मेरा नंबर आ जाएगा, भाड़ में जाए सब चीजें, हमारे को इन सरकारी नौकरियों को देखना है और इसमें से एक नौकरी तो मुझे मिलनी चाहिए। लेकिन इस राजनीतिक दल जो आपको वादा कर रहा है उस स्टूडेंट का, उस नेता का पिछला रिकॉर्ड उठाकर देखो और बाकी राजनीतिक दलों का पिछला रिकॉर्ड उठाकर देखो। राजस्थान की बहुत सी भर्तियां दो हज़ार तेरह में अशोक गहलोत की सरकार के सामने वो बनी थी, निकली थी और अशोक गहलोत की सरकार ने निकाली थी। दस साल बाद भी उन नौकरियों के एग्जाम तक नहीं हुए, फार्म भरवा के रख लिए गए। ऐसे कितने सारे एग्जाम्स आपके होंगे जिसके फार्म भरवा के रख लिए जाते हैं, एग्जाम तो भूल जाओ, उसकी कुछ नहीं पता होता कहां गए। और वो सरकार करती है और ऐसे हजारों करोड़ के घोटाले करती है सरकार। सोचकर देखिए, एक करोड़ बच्चा अगर रेलवे का फार्म भर रहा है और उसके चार सौ या सात सौ रुपये ले लिए गए तो, और दो बार फॉर्म भरवाए तो दो दो बार चार सौ चार सौ रुपये ले लिए गए, तो सोचने वाली बात है कितने करोड़ रुपए सरकार के पास इकट्ठे हो गए। उसे छोड़िए, समस्या सबसे बड़ी यह है कि इतना सारा पैसा इकट्ठा होने के बाद भी सरकार एग्जाम की तारीख घोषित नहीं करती है, एग्जाम को करवा कंडक्ट नहीं करवाती है। और यहां यह आपकी समस्या है क्योंकि राजनीतिक दल को पता है कि आपको कैसे बरगलाया जाए, वो आपको झुंझुना पकड़ा देता है सरकारी नौकरी का और आप सरकारी नौकरी के नाम पर तैयारी करना शुरू कर देते। पता लगा एक फॉर्म तो निकल गया, एग्जाम ही नहीं आया, मंत्री जी ने वादा किया था इसलिए फॉर्म निकाल दिया। वादा निकालने का था ना, भरने का थोड़ा ना था। अब भरेगा, अगली बार चुनोगे तो अगले पांच साल बाद, यानी आपके आपको होना क्या चाहिए, पांच साल तक पांच बार जॉब्स निकलनी चाहिए, लेकिन पांच साल तक एक बार जॉब निकली और अगले पांच साल में उसका एग्जाम हुआ, यानी अगले दस साल में उसने एक बार जॉब निकाली। स्टूडेंट पागल है, हो क्या रहा है, और उसमें भी भर्ती हो जाएगी पता नहीं क्यों, क्योंकि उसके बाद मान लिया फर्स्ट टीयर वन, फिर कोर्ट टीयर टू, फिर कोर्ट टीयर थ्री, फिर कोर्ट टीयर फोर, फिर कोर्ट, और उसके बाद फाइनल डिसीजन के अंदर रिजल्ट में धांधली हो गई, गलत हो गया, सब चीज हो गई। तो इस समस्या को पहचानो, तुम्हारी समस्या क्या है। दूसरी समस्या है इलेक्शन, मतलब सबसे बड़ी समस्या तो आपकी वो राजनीतिक मानसिकता है और स्टूडेंट इंतजार कर रहा है। इस राजनीतिक समस्या, राजनीतिक मानसिकता को पहचान लोगे तो आप अपनी इस समस्या से पार पा जाओगे। जब आप इस राजनीतिक मानसिकता को पहचान लोगे तो स्टूडेंट अपनी गलती को भी देखे कि असलियत में स्टूडेंट क्या गलती कर रहा है। इसने कहा एक लाख भर्ती, आपने कहा ओके सर मैं तैयारी कर रहा हूं।
सब कुछ छोड़ के बच्चा तैयारी करने लग गया, उसे ये नहीं पता कि टीचर क्या, ये जो नेता था इसने कितना बड़ा धोखा पीछे भी दे रखा है, उसे पिछले वाले रिकॉर्ड से मतलब नहीं, उसे एक आस उम्मीद और वो मजबूरी होनी भी चाहिए, लेकिन ये तो ठग है ना। सभी राजनीतिक लोकतंत्र के सारे राजा डाकू हैं। बहुत बढ़िया कविता कह रखी है कुमार विश्वास ने। आप बहुत के लोकतंत्र के सारे राजा डाकू हैं, सारे राजा डाकू हैं दोस्तों। इन डाकुओं से हमारी नौकरियां छुड़वाना हमारा काम है। और इनकी सबसे बड़ी कमजोरी क्या है आगे डिस्कस करूंगा। तो सबसे बड़ी सबसे प्रॉब्लम क्या है, स्टूडेंट्स की गलती क्या है कि वो लोग एग्जाम में वो सब चीजें छोड़ के एग्जाम में लग जाते हैं। वो ये नहीं सोचते, छोटी सी बुद्धि नहीं लगाते कि यार एग्जाम ये ये लोग आपको बेवकूफ बना रहे हैं, समस्या कहाँ है उसको सुधार नहीं रहे, ये सिर्फ वादा कर रहे हैं जो नौकरी लगेंगे। तो पता लगा नौकरी निकल गई, अब नौकरी निकल गई तो आपने फॉर्म भर दिया, फॉर्म भर दिया तो अब एग्जाम कब होगा पता नहीं, चलो फर्स्ट एग्जाम हो गया, उसके बाद रिजल्ट कब आएगा वो नहीं पता, रिजल्ट आ गया तो उसके बाद स्टे लग गया। क्यों? क्योंकि दो चार क्वेश्चन गलत थे और दो चार बच्चों ने, और मजे की बात ये, ये जो स्टे होता है ये इन्हीं के लोग लगा देते हैं और जानबूझ के ऐसे दो चार सवाल डाले जाते हैं। क्या आपको नहीं लगता ये आयोग वाले इतने ज्यादा गधे हैं क्या? इतने बड़े गधे हैं कि पांच मतलब सवाल ही ढंग के नहीं लगा सकते, या नॉर्मलाइजेशन उनको बाद में करना होता है। समस्या समझिए, समस्या है तुम्हें बरगलाना है, तो इस समस्या का समाधान क्या होगा अगले वाले पॉइंट में आ जाएंगे। अब स्टूडेंट को असली प्रॉब्लम पता लग जाए तो मामला ही खत्म है। अब असलियत में किन प्रॉब्लम्स का सॉल्यूशन मांगना है ये सोचिए। आपका प्रॉब्लम आयोग है, आपका प्रॉब्लम है कि टाइम पर जॉब ना निकलना, आपका प्रॉब्लम जो है वो ये है कि असलियत में जो नेता है वो वादा तो कर लेता है, लेकिन उस वादे को पूरा करने के लिए नेता जिम्मेदारी नहीं है। तो जिम्मेदारी ठहराना कि जिम्मेदार कौन, जिम्मेदार कौन, क्वेश्चन गलत हो गया तो जिम्मेदार कौन, भर्ती भर्ती के अगर क्वेश्चन गलत आ रहा है या क्वेश्चंस के आंसर्स गलत आ गए तो किस अधिकारी को सस्पेंड करके उसका ट्रांसफर ट्रांसफर छोड़ो, उसकी उसको सजा क्या मिलेगी, उसको कैसा रेड टेप मिलेगा, उसकी दो साल की प्रमोशन डाउन कैसे करोगे या पांच साल की प्रमोशन कम कैसे करोगे, सीनियरिटी कम कैसे की जाएगी। इस तरीके की आपको डिमांड करनी पड़ेगी कि जो अधिकारी जिम्मेदार हो वो गलती ना कर बैठे, और कानून बनाया जाए उसके लिए, कानून कि आप हर हालत में सरकारी नौकरी हर साल निकालेंगे, और अगर आप सरकारी नौकरी नहीं निकाल रहे तो उसकी जवाबदेही बताओ। हां, उसकी जवाबदेही बताओ। सबसे पहली बात कैलेंडर निकालो, लिखिए। सबसे बड़ी बात क्या, पहला जॉब्स निकाल, हर साल जॉब निकाली जाए, उसके फिक्स करो कि कानून बना के फिक्स करो कि हर डिपार्टमेंट हर साल यह बताएगा कि उसके पास कितनी वैकेंसीज खाली हैं और हर साल उसकी जॉब्स निकलेंगी। और अगर उसके पास डिपार्टमेंट में वैकेंसी खाली नहीं है तो वो लिख के बताएगा कि उसके पास वैकेंसी खाली क्यों नहीं हुई है।
उसके पास रीजन क्या है? और अगर कोई अधिकारी या डिपार्टमेंट अधिकार डिपार्टमेंट ये लिखकर नहीं दे रहा तो वो एक विभाग, उस विभाग के अध्यक्ष या सेक्रेटरी या जो भी लेवल का ऑफिसर है उसकी जिम्मेदारी फिक्स करो कि बेटा तेरा पांच साल का सीनियरिटी लेवल कम करेंगे अगर तूने ढंग से जवाब नहीं दिया। कानून बनवाओ ना, आप लोग कानून नहीं बनवा रहे, स्टूडेंट्स की डिमांड ही नहीं पता कानून बनवाने की। उसके बाद रूल्स फिक्स नहीं है एग्जाम के कि किस तरीके से कंडक्ट होगा। नॉर्मलाइजेशन जी बाद में आया, एक एग्जाम टफ हो गया, एक इजी हो गया, चलो बराबर करने के लिए बाद में आएगा। What the hell is this? आप एक एग्जाम बराबर का नहीं बना सकते, किस तरीके के अधिकारी हो यार? पैसे वैसे दे के पास हुए थे या कुछ उल्टा सीधा रिश्वत दी थी पैसों में, या किसी शरीर के रूप में रिश्वत दे के तुम लोग आयोग के अधिकारी बने हो? बहुत भद्दा बोल रहा हूं लेकिन है, कैसे फिक्स होगा ये तो बताइए। इन अधिकारियों की, इन अधिकारियों की जिम्मेदारी फिक्स करो, नहीं तो इनको बर्खास्त करवाओ। स्टूडेंट्स के भविष्य का सवाल होता है, ट्रस्ट का सवाल होता है, लेकिन नहीं, ये राजनीतिक दलों के साथ मिली भगत होती है। इसलिए सबका रिस्पॉन्स ये है कि भैया तुम हर हालत में एट एनी कॉस्ट आपको जिम्मेदारी फिक्स करवानी है रूल्स बनवा के। तीसरा, एग्जाम कैलेंडर, जॉब फिक्स होंगी और जॉब ना निकलने के बाद सरकार की क्या जिम्मेदारी हो। जैसे अगर आप देखेंगे ना, बहुत से काम अगर ना होने के बाद सरकार के ऊपर कानून बनने की वजह से जिम्मेदारी होती है, वैसे ही अपनी जिम्मेदारी फिक्स करवाओ इनकी कि भैया आप एक कानून बना के कह दो कि हर साल जॉब निकालोगे, नहीं निकालोगे तो सरकार की जवाबदेही है, अधिकारियों की जवाबदेही है, डिपार्टमेंट की जवाबदेही है। और अगर नहीं जवाबदेही फिक्स करते तो आपकी सरकार के ऊपर क्या काम होगा वो फिक्स करते हैं, चाहे संवैधानिक संकट हो चाहे किसी का भी हो। कानून होता तो कम से कम दबाव बनता है, कानून नहीं है आपके पास, कानून बनवाओ। अब यहां समस्या यही तो है, अभिनय सर ने बहुत बढ़िया तरीके से मामले को उठा दिया, लेकिन प्रॉब्लम यह है कि वो मैथ्स के टीचर है, मैथ्स अब बढ़िया तरीके से उन्होंने पढ़ाना शुरू कर रखा। अब जैसे जैसे वो तो मैथ्स आता होगा उनको, जैसा वो जानते हैं वो भाई ठीक है। अब प्रॉब्लम क्या है, उसके साथ गगन का, गगन का वीडियो आ गया और उसके गगन सर का वीडियो आ गया, उसके बाद गोपाल सर का वीडियो आ गया, दोनों एक दूसरे को गालियां बक रहे हैं। What the hell is this? एक बता रहा है मैं पंद्रह, ये इस तरीके के ऐसे आंदोलन नहीं चलता यार। आपने स्टूडेंट्स का अगर आंदोलन की जिम्मेदारी ली है तो एक दूसरे को गालियां मत बको, आप तरीके से इस आंदोलन को आगे बढ़ाओ और बच्चे को बताओ तुम्हारी डिमांड्स क्या हैं, फिक्स कर दो, फिक्स कर दो, सुधार कर दो। कैसे सुधार करो, ये पॉइंट्स बोलो उनको कि ऐसे सुधार करने हैं। जब तक आप ऐसे सुधार नहीं करोगे किसी काम का नहीं है आंदोलन, सरकार तुम्हारे को उखाड़ के फेंक देगी। ये दो दूने चार नहीं है, राजनीति है। और हाँ, मैं मैथ्स के टीचर्स के साथ ये करता हूं कि भाई ठीक है, ये दो दूने चार करते रहते, बहुत बढ़िया है, करो भाई, तुम्हें आता मुझे नहीं आता, मजाक की सौ बात है, लेकिन रियलिटी क्या है, आप आंदोलन कैसे कंडक्ट करोगे यार जब तक आपके पास आपकी डिमांड्स पूरी नहीं होंगी। आयोग में सुधार करो, सुधार करो, what the hell is this सुधार करो, हवाबाजी से काम नहीं होगा। आंदोलन को स्वरूप दीजिए, और स्वरूप कैसे दिया जा रहा है मैं बता रहा हूं। अब आप समझिए, अब यहां पर असलियत में प्रॉब्लम्स क्या है। अब अगला पॉइंट देखेंगे, राजनीतिक दलों की कमजोरी पहचानो दोस्तों। असलियत में जो राजनीतिक दल है इनकी क्या कमजोरी है? राजनीतिक दलों की सबसे बड़ी कमजोरी यह है कि जो सत्ता में है उसे सत्ता जाने का डर है, और जो सत्ता में नहीं है उसे सत्ता में आने की एक आस है। बस इसी से तुम स्टूडेंट्स को खेलना है। जो सत्ता में है उसको यह डर दिखाओ कि बेटा जा सकता है तू, हमारी बात मान ले। और जहां यह खड़ा है, क्योंकि कई जगह कांग्रेस की सरकार है, कई जगह बीजेपी की सरकार है, कई जगह गैर कांग्रेस गैर बीजेपी की सरकार है, हर नेता ऐसा है। लोकतंत्र के सारे राजा डाकू हैं और तुम्हें इन डाकुओं से अगर निपटना है तो आपको हर हालत में कुछ ना कुछ ऐसा करना पड़ेगा जिससे इन पर दबाव पड़े, और ऐसे ही दबाव डाला जाएगा, एग्जैक्टली ऐसे ही दबाव डाला जाएगा। हां, कैसे करना है? सीधी सी बात यह, कोई सा भी राजनीतिक दल का नेता आ जाए, उसको सत्ता में है तो भाई देख आयोग में सुधार कर रहा है नहीं कर रहा। अगर सुधार नहीं कर रहे तो वोट की उम्मीद मत करो। और विपक्षी दल उसको बोलो कि अपने मैनिफेस्टो में लिख कर दो, वादा करके दो कि आप सुधार करेंगे, नहीं तो वोट की उम्मीद मत करो। बरगलाए रहेंगे हमेशा, हर कोई वोट चाहेगा। तुम एक वोट, स्टूडेंट को एक वोट बैंक की तरह अपने आप को प्रोजेक्ट करना है। स्टूडेंट अपने आप को जाति, धर्म, जन्मस्थान वगैरह के नाम पर वोट वो प्रोजेक्ट करता है, कभी वोट बैंक के नाम पे आया ही नहीं। स्टूडेंट को वोट बैंक के नाम पे आगे बढ़ाना है, मंदिर मस्जिद के नाम पे वोट मत डालो। अब की बार वोट डालो कि इस नाम पर कि कौन हमारी जॉब्स को सुनिश्चित करेगा और कौन आयोग के अंदर सुधार करके गारंटी देगा कि गलतियां नहीं होंगी, और अगर गलती हुई तो मैं लिख के दे रहा हूं, कानून बना रहा हूं, उस अधिकारी को नाप दूंगा, कम से कम पांच साल सीनियरिटी खा जाऊंगा उसकी। ऐसा कोई नेता मिले उसको वोट दे दो, ऐसा वादा लो। और अगर ऐसा वादा नहीं ले रहे तो आपका आंदोलन बुलबुले की तरह उड़ेगा, फूट जाएगा, फिर शांत हो जाओगे, फिर उठोगे, फिर फूट जाओगे, फिर शांत हो जाओ, कुछ नहीं होने वाला। तेरह के बाद कुछ नहीं हुआ, सरकार अपनी मर्जी से चली। सोलह सत्रह वाले सत्रह वाले आंदोलन में कुछ नहीं हुआ, सरकार अपनी मर्जी से चली। बस कुछ भाई नीतू सिंह ने मौज ले ली सोलह वाले आंदोलन में। तेरह वाले आंदोलन के अंदर सबसे ज्यादा फायदा किसको हुआ? उस टाइम पर पैरामाउंट होता था उसको हुआ, लाख से ऊपर बच्चे पहुंचा दिए इन्होंने। सत्रह वाले आंदोलन के अंदर राकेश यादव को हुआ, मौज ले गया। उसके बाद जो है पिछले साल जो 2020 में हुआ था वो खान साहब जो खान जी स्टडी सेंटर वाले उनको, और दो चार और ये गगन और ये गोपाल वर्मा और ये अभिनय शर्मा, इन सब का हुआ, ये लोग मौज ले गए। अब की बार समस्या क्या है, इनमें से किसी ने भी जेन्युइन रीजन नहीं बताया, उस आंदोलन को कंडक्ट नहीं किया, आए खड़े हुए, शोर मचाया, ड्रामा किया, बैच बनाए, गायब। उसके बाद क्या हुआ बताइए?
बताइए उसके बाद क्या हुआ? फिर एकदम से आए, प्रॉब्लम आई, थोड़ा सा तांडव किया, दिखाया कि आप उनके साथ हैं, फिर गायब। आंदोलन लंबे समय का होना चाहिए, आंदोलन एक दिन का नहीं है। ये तुम सरकार से लड़ रहे हो और सरकार इस समय पर हर सरकार को पता है तुम्हें कैसे बांटना है, और तुम्हारे टीचर खुद बटे हुए हैं तो तुम्हें कैसे इकट्ठा रखेंगे यार। ये गलत है, इसे सही करवाओ। अगर आप असलियत में चाहते हो कि आपका भविष्य अगले एक दो साल में सुरक्षित हो जाए और आप जेन्युइन कैंडिडेट हैं और दो साल में सेलेक्ट हो जाएं, तो कम से कम इन टीचर्स को भी कंट्रोल करके रखो और उनको ये कहो कि भैया फालतू मत बोल, सारा स्टूडेंट कम्युनिटी इकट्ठी है, इकट्ठे होते हो तो बताओ, वरना तरीके जो मैं बता रहा हूं उनको फॉलो कर लो। मीन्स जो अब आप समझिए, सत्ता पक्ष पे दबाव डालना है, विपक्ष पे दबाव डालना है, दोनों के मैनिफेस्टो के अंदर लिखवाना है कि सुधार को लिख के दे कि कानूनी तौर पे होगा, हवाबाजी में नहीं होगा, कानूनी तौर पे होगा। यह लिख के देने के बाद स्टूडेंट प्रोटेस्ट कैसे करें इस पे आ जाते हैं। स्टूडेंट प्रोटेस्ट कैसे करेगा? स्टूडेंट प्रोटेस्ट सिर्फ एक तरीके से, बहुत सारे तरीके हैं। सबसे पहली बात मैंने आपको बताया, आपकी सबसे बड़ी शक्ति क्या है, ताकत क्या है? आपकी ताकत है आपकी संख्या। आप हर गली, हर मोहल्ले, हर जगह पर खड़े हुए हैं। एक एक तख्ती अपने घर के बाहर टांग दो, और जहां जहां इलेक्शन है वहीं, मान लिया पश्चिम बंगाल में इलेक्शन है, आसाम में इलेक्शन है, बस जितना स्टूडेंट है अपने आप को जाति धर्म से ऊपर उठकर स्टूडेंट समझे। ये लोग जाति और धर्म पे वोट मांग रहे हैं और तुम स्टूडेंट के नाम पे वोट देने की बात करो कि भैया देख सीधी सी बात है, एक तख्ती, तख्ती कैसी, ऐसी, नौकरी दो या डिग्री वापस लो, भारत के छात्रों की मांग जो भी है, उसके बाद ये ऐसा कुछ, ऐसे ट्रेंड, ट्रेंड एक बार चलाने से कुछ नहीं होता यार। सरकार को पता है बुलबुला है फूट जाएगा, चार दिन बाद लोगों को याद भी नहीं रहेगा। अपने आसपास के लोगों से पूछ कर देखो कि जो 2020 में आंदोलन हुआ था वो कितना आगे बढ़ा, बिल्कुल नहीं बढ़ा। दोबारा एक बुलबुला आया, एक टीचर ने अपना नाम बनाया, गायब। कैसे काम चलेगा ऐसे? आंदोलन तो कंसिस्टेंट होता है यार। इन लोगों ने हिस्ट्री नहीं पढ़ रखी अगर ढंग से, आंदोलन को कंडक्ट नहीं कर रखा ढंग से, तो यही कारण है ये अपना तांड आते हैं, ड्रामा करते हैं, तांडव मचाते हैं, गायब हो जाते हैं। रेगुलर वीडियो तक नहीं बनाते, अपनी क्लास में ढंग से बात नहीं करते। इन टीचरों का भी क्या है, मैं बताऊंगा कि इन टीचर्स को क्या करना है और सोशल मीडिया कैंपेन कैसे कंडक्ट होती है। लेकिन सबसे पहले आप आओ कि प्रोटेस्ट कैसे करना है। अब जहां जहां आसाम में प्रोटेस्ट हो रहा है, तमिलनाडु में, वो, आसाम में इलेक्शंस है, पश्चिम बंगाल में है, तमिलनाडु में है, केरल में है, जहां जहां स्टूडेंट्स हैं सब एक काम करें, सभी पार्टी वालों से, किसी एक पार्टी वाले से नहीं, सबके सामने तख्ती लेके खड़े हो जाओ, प्लेकार्ड लेके खड़े हो जाओ। सर आयोग जो आपका है हमें ये पांच मांगे दे दो, सरकारी नौकरी हर साल निकालोगे, आयोग के अंदर जिस अधिकारी की गलती होगी उसको डांटोगे, उसकी, उसकी पनिशमेंट रखोगे, जो उसके बाद कर्मचारी आयोग के बाद जो डिपार्टमेंट के अधिकारियों के साथ समस्या है, मतलब जो भी आप पांच मांगे हैं वो रखेंगे और उन पांच मांगों को उठा के सबके सामने आयोग में सुधार करते हो या नहीं, नेताओं के सामने खड़े हो जाओ। और ध्यान रखना, ना लड़ना है, ना झगड़ना है, ना शोर मचाना है, प्रोटेस्ट नहीं करना। हर जाकर हर गली में हर बच्चा चार पांच लड़के तख्ती लेके खड़े हो जाओ और एक लड़का दूर से उसको फोटो ले रहा हो, ताकि इन नेताओं को के कार्यकर्ताओं का आपके साथ कैसा व्यवहार है उसके ऊपर नोटिस किया जाए। इन हर नेता के ऊपर दबाव बनाओ, क्योंकि आप लोग जो भी कर रहे होते हैं, नेता नीचे माइक्रो मैनेजमेंट करके, ये नेताओं को लगता है भाई मेरे एरिया में कुछ नहीं है, माइक्रो मैनेजमेंट करके वोट ले जाते हैं। इनके दिमाग में डर बिठा दो इन नेताओं के कि बेटा तुझे वोट नहीं मिलेगा, अपने मर्जी से जिसको मर्जी वोट दो यार, तुमसे कौन पूछ रहा है। बैलेट बॉक्स में तो वैसे भी कोई नहीं होता। इसलिए सबसे बढ़िया तरीका क्या है, ऐसी जगह पे हर जगह जाकर हर किसी के सामने, कोई तुम्हारा रिश्तेदार नहीं है यार, हर किसी के सामने खड़े हो जाओ, बोलो हमारी इन पांच मांगों को समर्थन देते हो, अपने मैनिफेस्टो में लिख कर देते हो या नहीं। अगर मैनिफेस्टो में नहीं लिख कर देते तो वोट मत मांग लेना। आयोग में सुधार, हर साल नौकरी निकालोगे, जवाबदेही तय करोगे, अधिकारियों की जवाबदेही होगी और सरकार की जवाबदेही होगी और कानून बना के जवाबदेही तय होगी। बिल्कुल पसीने आ जाएंगे नेताओं के जो आपसे वोट मांगने आ रहे हैं, और अगली बार शर्म करेंगे। और और कुछ नहीं ना, तख्ती के साथ एक सेल्फी सेल्फी ले लो कि सर आपकी ये सेल्फी अगले साल याद आएगी अगर अगले साल आप काम पूरा करके नहीं आए तो। हाँ, मैनिफेस्टो में लिखवाओ। और उसके बाद क्या होगा, शांत रहें, कोई नारा नहीं, कोई शोर नहीं, कोई शराबा नहीं, कुछ नहीं। अब आ जाते हैं, ये आ गया आपका प्रोटेस्ट करने का तरीका। उसमें जो भी हो नीचे कमेंट बॉक्स में लिख के अगली बार डिस्कस कर लेंगे, और अगली बार हर बार इस स्टूडेंट प्रोटेस्ट के वीडियोस बनेंगे। मैं तो अपनी तरफ से पूरी ताकत लगाऊंगा, स्टूडेंट्स को कैसे प्रोटेस्ट करना है उसका वीडियो बनाऊंगा पूरी ताकत के साथ। अगला, कोचिंग, प्राइवेट कोचिंग जो टीचर्स हैं, जिसमें मैं भी एक आ जाता हूं, अभिनय है, गगन है, गोपाल वर्मा है, राकेश यादव है, नीतू सिंह मैडम है, और सारे के सारे हैं, ये खान जीएस वाले हैं, ये सारे के सारे इकट्ठे होकर क्या करें भाई? हर पॉलिटिकल, हर क्लास में टीचर जो जितने भी टीचर और बाकी जितने भी एक्स वाई जेड हैं, सारे क्या करते हैं असलियत में सारे के सारे अपनी भड़ास पॉलिटिकल वाली निकालते हैं। मैं थोड़ा, मेरा इनसे स्टेटस मेरा थोड़ा अलग इसलिए होगा, मैं यूपीएससी के अंदर डील करता हूं, पीसीएस में डील करता हूं, लेकिन फिर भी हर टीचर जो है क्लास में कोई ना कोई पॉलिटिकल माइंडसेट लेके बैठा हुआ होता है, तो क्लास में पॉलिटिकल डिस्कशन करता है। मेरा मानना यह है ये पॉलिटिकल डिस्कशन क्लास को डिवाइड करती है। पॉलिटिकल डिस्कशन करने से ज्यादा आप लोगों को इस चीज पर ध्यान देना चाहिए, कोचिंग सेंटर वालों को, कि सारे स्टूडेंट्स को इकट्ठा करो, सारे स्टूडेंट्स को इस तरीके से एक प्लेटफॉर्म पर लेकर आओ, सारे के सारे स्टूडेंट्स को इस तरीके से एक प्लेटफॉर्म पर लेकर आओ हर ताकत के साथ, मतलब एक तरीके से प्रोटेस्ट कर, करके लेके आओ कि आपको स्टूडेंट्स को ये समझाना है कि आप जाति, धर्म, जन्मस्थान या क्षेत्र या भाषा या जो भी है उससे ऊपर उठ के यार किसी भी तरीके से प्रोटेस्ट करो और स्टूडेंट एज अ यूनिट बनाओ, स्टूडेंट कम्युनिटी बनाओ, स्टूडेंट वोट बैंक बनाओ। जैसे पार्टी, पार्टियों के अंदर डिस्कशन हो रहा होता है कि मुस्लिम वोट बैंक है, जाट वोट बैंक है, आ, आ, क्या नाम है, क्रिश्चियन वोट बैंक है, सिख वोट बैंक है, तो स्टूडेंट वोट बैंक है। और स्टूडेंट वोट बैंक अप्रॉक्सीमेट इस पूरी की पूरी वोट बैंक का थर्टी थर्टी फाइव परसेंट है। इसके लिए क्या करना है, ये जिस दिन कर दिया इन पॉलिटिकल पार्टीज के ऊपर जबरदस्त, और इसे कौन करेगा? स्टूडेंट्स। प्रोटेस्ट कैसे करेंगे वो करके दिखाएंगे। और टीचर्स खड़े होके बोलो यार, खड़े होके बोलो क्लास के अंदर, क्लास के अंदर कोचिंग का वो जो पार्टियां हैं उनका मैनिफेस्टो के अंदर डिस्कस करके ये बताओ इसमें स्टूडेंट के लिए क्या लिखा हुआ है। हां कि इसमें स्टूडेंट के लिए नहीं है तो वोट तुम्हारी इच्छा है, मैं नहीं कह रहा। अगले दिन अगली पार्टी का डिस्कशन कर लो, उससे अगले दिन उसकी पार्टी का, और जिस दिन लगे कि कोई भी पार्टी आपको वोट नहीं दे रही, नोटा दबाया हो और साफ कह दो प्लेकार्ड लेके कि इस बार नोटा दबाया क्योंकि तुमने हमारी मांगे नहीं मानी। स्टूडेंट है जात धर्म से कहीं ज्यादा ऊपर है, ये लोग तो जात धर्म पे वोट मांग के सस्ते में निपटा देते हैं। तुम लोग स्टूडेंट की तरह प्रोटेक्ट आगे बढ़ो, स्टूडेंट की तरह आगे बढ़ के स्टूडेंट इनको प्रेशराइज करो। और अगर कोई, तुम क्या, तुम्हारी फैमिली वाले भी तुम्हारा साथ देंगे, पसीने आ जाएंगे नेताओं के पसीने, कहीं ना ये जात धर्म और राष्ट्रवाद के नाम पर वोट मांगे। मतलब वही होता ना कि भूखे पेट देशभक्ति ना होए गोपाला, पकड़ अपने देशभक्ति की माला या राष्ट्रवाद की माला। हो गया राष्ट्रवाद जितना था यार, राष्ट्र बन रहा है, निर्माण है, पूरी ताकत के साथ हम साथ खड़े हुए, लेकिन सुधार कर दो, सुधार कर दो हमारे इसके अंदर, आयोग के अंदर, ताकि हमें हर रोज हर मामले में स्टूडेंट को आत्महत्या ना करनी पड़े। प्लीज इस चीज को समझिए और कोचिंग सेंटर वाले भी इस चीज के अंदर ध्यान दें और आपस में एक दूसरे के कपड़े ना फाड़ें। जिस तरीके से आप लोगों के एक दूसरे के लिए वीडियो आते हैं ना, वो गलत है यार, और इतना गलत है कि कुछ कहने की हद नहीं। ऐसा ना करें। जिस तरीके से आप लोग अपनी अपनी मतलब क्या तुम्हारा क्या लेवल आ जाता है जब आप ये बताते हो कि पंद्रह हजार टॉप फिफ्टीन थाउजेंड में आप इनकम टैक्स पे ही हैं, क्या लेवल है? मतलब इसको बता के क्या करना चाहते हैं? और दूसरे वाले बता रहे हैं कि मैं तो गरीब घर का था, मेरे पिताजी चार पांच हजार रुपये कमा रहे थे। तीसरा वाला देशभक्त, एक व्यक्ति की भक्ति कर रहा होता है। तुम लोग एक दूसरे के कपड़े फाड़ते हुए तुम्हें शर्म नहीं आती क्या? कपड़े मत फाड़ो एक दूसरे के, स्टूडेंट को समझाओ, स्टूडेंट को एक कम्युनिटी के फॉर्म में इकट्ठा करो। और एसएससी वाले टीचर्स के पास तो सबसे बड़ी खास बात यह है, पा, पावर यह है कि उनके पास स्टूडेंट का ग्राउंड लेवल बहुत जबरदस्त है, बहुत बड़ी मात्रा है, बहुत बड़ी मात्रा है। हमारे यूपीएससी में तो स्टूडेंट कम होते हैं, एसएससी में तो बहुत ही ज्यादा होते हैं। उनको कम से कम आगे बढ़ाओ यार, उनको एक वोट बैंक की तरह प्रोजेक्ट करो। आप लोग उसको सिर्फ अपने धंधे का एक कस्टमर मत समझो। और ये एसएससी वाले मास्टरों की सबसे बड़ी कमी है कि वो सिर्फ और सिर्फ प्रोटेस्ट का एक ढोंग करके प्रोटेस्ट का ढोंग करके सिर्फ और सिर्फ अपने स्टूडेंट्स के बैच बनाते हैं और नमस्ते, उसके बाद उन्हें कोई मतलब ही नहीं होता, छह महीने से कोई बोला भी नहीं, क्लास तक में डिस्कशन नहीं हुआ होगा ढंग से। और ये इनकी सबसे बड़ी कमजोरी है एसएससी के मास्टरों की, और यही कारण है एसएससी के आंदोलन हर बार फेल होते हैं और यूपीएससी वालों के भी फेल होते हैं। यूपीएससी का तो खैर नहीं होता, पीसीएस वालों के भी फेल होते हैं। और मेरी एफर्ट फिर पीसीएस वालों के लिए, वो स्टूडेंट तो स्टूडेंट है, मेरे तो एफर्ट सबके लिए है। आंदोलन कर सकते हो तो मैं जो कह रहा हूं करते रहो, आगे बढ़ते रहो, क्या समस्या है। अगला, सोशल मीडिया कैंपेन कैसे चलाएं। सीधी सी बात यह है, हर किसी के पास हजारों ग्रुप, हर किसी के पास व्हाट्सएप ग्रुप से लेकर टेलीग्राम ग्रुप से लेकर बहुत कुछ है। कोशिश करो रोज एटलीस्ट एक बार डिस्कशन करो, रोज एक बार डिस्कशन छेड़ो कि आयोग में क्या हुआ, कैसा रिजल्ट आ रहा है, सरकार क्या कदम उठा रही है, किस पॉलिटिकल पार्टी का क्या विचार है। जिस दिन सोशल कैंपेनिंग में ये डिस्कशन शुरू हो गई और इन पॉलिटिकल पार्टीज के स्टैंड्स की चर्चा शुरू हो गई, नाम ले लेके चर्चा करो, राहुल गांधी जी आपका क्या विचार है, मोदी जी आपका क्या विचार है, गहलोत जी आपका क्या विचार है, मामा जी आपका क्या विचार है, बघेल जी आपका क्या विचार है, योगी जी आपका क्या विचार, सबके नाम ले लेके डिस्कशन करो और गाली गलौच ना करें। गाली गलौच करेंगे तो ऐसा लगेगा कि गुंडे बदमाश आ गए हैं, समझे। मां बहन सबकी बराबर है, समझे। हो सकता है भाई क्यों एक दूसरे एक को गाली बक के दूसरे से सुनी जाए। गाली गलौच करोगे तो तुम्हारा निम्न स्तर पता लगेगा, एक लो लेवल पता लगेगा, वो नहीं करना। प्यार से डिस्कशन करेंगे और बहुत ही हेल्दी डिबेट करेंगे, और हेल्दी डिबेट के बाद, डिस्कशन करने के बाद पूरे प्रॉपर वे में हर मैनिफेस्टो के ऊपर डिस्कशन होगी, डिबेट होनी चाहिए। और सोशल मीडिया में जितनी आप इस पर चर्चा करोगे उतना ज्यादा आगे बढ़ेगा। एक ट्विटर हैंडल के ऊपर एक वर्ड आगे कैंपेन को आगे बढ़वाने, जैसे मोदी, मोदी रोजगार दो या फिर मतलब मोदी जॉब दो समथिंग, इससे कुछ नहीं होने वाला। एक बुलबुले की तरफ उठ जाता है। लगातार एफर्ट करना पड़ेगा और हो सकता है एक साल, दो साल या 2024 तक के इलेक्शंस में आप प्रेशर क्रिएट कर पाएं, उससे पहले पहले हो जाए। अगर आप प्रेशर क्रिएट करेंगे तो 2024 के पहले इलेक्शन से पहले हो जाएगा, वरना मामला खराब है। करते रहो। इसीलिए दोस्तों रिक्वेस्ट ये है आपसे, तेजी के साथ लगे रहो और पूरी ताकत के साथ आप इसके अंदर लगे रहो। मैं भी कोशिश करूंगा वीडियो बनाई, हर टीचर से डिस्कशन शुरू कर दो। धन्यवाद।